तो यह वो pattern है जो कि हमने print कराना है जो पुरानी problem थी उसका just reciprocal है ठीक है mirror image है अगर आप यहाँ पे देखो इस pattern को analyze करो तो सेम चीछ है पाँच रोज है ठीक है पाँच रोज हमने यहाँ पे लिये हुए है पहली रो में एक star print हो रहा है दूसी रो में दो star print हो रहा है तीसी र यह चीज तो सेम है but difference यहाँ पे यह है कि जो आप यहाँ पे देखो कुछ इस तरह से मैं आपको दिखा रहा हूँ जो पहली row है उसमें चार blank spaces आ रही है spaces print हो रही है second row में आपकी तीन आ रही है ठीक है third row में आपकी दो आ रही है fourth row में एक आ रही है और last row में आपकी एक भ पहली row में हमने पहले blank spaces को print करना है और उसके बाद star print करना है फिर second row में एक blank space को हमने कम करना है फिर उतनी blank spaces print करनी है उसके बाद 2 star print होंगे तो यहाँ पे मैं यह कहना चाहरा हूँ कि आप देखो जो spaces है पहले चार थी फिर तीन हुई फिर दो हुई फिर एक हुई तो that means एक जो blank spaces वाला जो हमारा loop है उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा एक decrement loop चलाना पड़ेगा जिसमें हर बार decremented होगी तो कुछ इस तरह से हमारा logic होगा एक for loop हम चलाएंगे हमारी row के लिए जो की number of rows में होगा सबसे पहली row के लिए जब हम entry लेंगे पहले row में हमें क्या करना पड़ेगा एक for loop चलाना पड़ेगा जो की क्या करेगा blank spaces प्रिंट करेगा जब blank spaces प्रिंट कर लेगा उसके बाद फिर हम एक loop चलाएंगे वो क्या करेगा वो star प्रिंट करेगा तो इस तरह से हमारा logic होगा इस program के लिए तो आईए इस pattern को हम बनाते हैं using loops ठीक है तो सबसे पहला loop because देखो क्योंकि हमें boss यहां पर आप देखो decrement loop बनाना था spaces को हमने decrement करना है और वो किस पर depend कर रही है कितनी number of spaces है वो row id पर depend कर रही है ठीक है तो that means जो हम जो row वाला जो loop है उसी को हम decrement करके चलाएंगे that means हम यहां से शुरुआत करते हैं for i is equal to 5 semicolon i is greater than equal to 1 i minus minus यह 5 row print करेगा instead of incrementing loop हमने यहां पर decrement loop लगा दिया ठीक है और इसके बाद सबसे पहले हमने क्या print कराना है हमने print कराना है spaces तो हम print कराएंगे spaces को जे वाला जो loop है वो spaces के लिए चलेगा i वालो loop रोस के लिए था तो यह कहां से कहां तक जाएगा बन से कहां तक देखे जो number of spaces है वो किस पर depend कर रही है row पे पहली row जो थी उसमें कितनी आ रही है चार फिर देन तीन देन दो फिर एक ठीक है that means कि यह कहां तक जाएगा j is less than less than equal to नहीं आएगा इसमें because i हाएगा ठीक है i इसलिए आएगा equal to आ जाता तो यहां पे कितनी बार कितनी spaces प्रिंट हो जाती 5 बट हमें चाहिए 4 that means less than i रखेंगे है ना और उसके बाद j plus plus ठीक है यह चीज हो गई और इसमें वो क्या करेगा printf blank space एक character की आफ space यहां छोड़ दीजे और यह आपकी blank space प्रिंट कर देगा और इसके बात close ठीक है जब यह पूरा complete हो जाएगा इसके बाद हम दूसरा लूप चलाएंगे वो कौन सा लूप चलाएंगे star print करने का और वो कहां से चलेगा k is equal to हम चलू करेंगे 5 से शुरुआत करेंगे because हमने एक ही बार print कराना है और वो कहां तक जाएगा k is greater than equal to i k minus minus और उसमें वो क्या करेगा printf star star print करा देगा यह बंद हो गया यह वाला for loop आपका यहां पर बंद हो गया और यह फिर row वाला for loop यह बंद हुआ और फिर finally आपका यह void main function बंद हुआ आई यह इस program का जड़ा execution समझते हैं i, j, k values लेते हैं यहाँ पर मैं ले रहा हूँ i फिर यहाँ पर लूँगा j और यहाँ पर लूँगा k ठीक है अब आप देखिए सबसे पहले i की value मैंने initialize की 5 से 5 से हमारा शुरुआत हुआ i की value थी 5 ठीक है वो greater than 1 है that means ठीक है loop के हमन आपने entry ली यह for loop आपका यह था यह यह था और यह वाला for loop आपका रोका था ठीक है तो पहली रो के लिए j is equal to 1 और j is less than 5 i की value 5 थी that means जो j की possible values हैं वो क्या रहेंगी 1, 2, 3, and 4 यहीं तक आपका चलेगा ठीक है और 4 तक चलेगा अगर is equal to rather than 5 स्पेस हो जाती है लेकिन हमने पहली रो में हमें कितनी चाहिए चार स्पेसिस चाहिए ठीक है चार स्पेसिस चाहिए इसी लिए केवल हमने less than equal to i रखा ठीक है तो चार बार जब यह loop चलेगा तो चार बार आपकी blank स्पेसिस देगा ठीक है चार बार आपकी blank स्पेसिस देगा ठीक है चार बार आपकी blank स् आपका क्या है क्या बोलते है आई है बिलकुल सही है that means कि हम यहाँ पर क्या करेंगे star को print करा देंगे इसके बाद क्या होगा k की value क्या होगी हमने फिर से decrement करा दी that means k की value हो जाएगी 4 तो 4 हो गई 4 होने पर क्या होगा 4 is greater than equal to i नई condition आपकी false हो गई that means कि यहाँ से हम exit मान लेंगे देखे एक चीज मैं यहाँ पर बूल गया इस block के बाद यहाँ से हम यहाँ पर नई line लिखनी थी मुझे printf new line पर आने के लिए right तो new line के लिए मैं यहाँ पर लिख देता हूँ तो जब यह loop complete हो जागा इसके बाद cursor आपका next line पे आगया जब next line पे आगया दुबारा i की value अब क्या हो जाएगी decrement हो गई i की value अब क्या हो जाएगी 4 i की value हो गई 4 that means यह greater than 1 है that means कि हम entry लेंगे loop के अंदर और इसकी possible values क्या होंगी i की value 4 थी और j की value 1 से शुरुआत करनी है तो j की possible values क्या होंगी 1, 2 and 3 तो 3 बार 3 बार यह loop चलेगा और 3 blank spaces को इसने print करेगा और उसके बाद अब आप देखो k की value कहां से शुरुआत हो रही है 5 से 5 से शुरुआत होगी और कहां तक जाएगी 4 तर 5 और 4 केवल दो बार k वाला loop चलेगा 5 और 4 के लिए that means 2 times आपकी printing होगी star की और उसके बाद यह loop terminate हो जाएगा that means उसके बाद यह वाली line execute होगी करसर आपका new line पे आजएगा and again फिर i की value अब कितनी हो जाएगी 3 i की value 3 हो गई that means i की value 3 हो गई that means कि जे वाला loop कितनी बार चलेगा 1 and 2 केवल दो बार चला that means 2 blank spaces print होई और अब के के लिए फिर loop आप देखोगे 5 से लेके कहां तक जाएगा 3 तक 5, 4, 3 that means 3 बार आपका start print होगा 1, 2 and 3 इस तरह से हमारी printing होगी तो main concept आपका ये है ये वाला जो loop था ये spaces के लिए था ये वाला जो loop है वो star print कराने के लिए और ये वाला जो I वाला loop है वो क्या करा रहा है वो row को row generate कर रहा है ठीक है तो इस तरह से ये वाला pattern आपका print हुआ